Let's start with the new chapter, the future tense. Past और प्रेजेंट टेंस हमारा हो चुका है। ये है अब इस यूनिट का लास्ट चैप्टर फ्यूचर टेंस। इसके अंदर हमको सब्जेक्ट के साथ विल और शैल यूज करना होगा, base form of the main verb. जैसे I will talk about it later. अगर हमको इसको नेगेटिव में शो करना है तो विल के साथ नोट आ जाएगा। इंटेरोगेटिव में करना है तो विल हमारा स्टार्टिंग में आ जाएगा और लास्ट में हो जाएगा क्वेश्चन मार्क। ठीक है। फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस, कॉन्टिन्यूस में क्या हो जाएगा, विल तो लगेगा ही, ये आई एन जी तो है ही, लेकिन साथ में बी भी लगेगा। किसके साथ? विल के साथ। विल बी और फिर आई एन जी, ये हो जाएगा। ठीक है, हम इसकी एक्सरसाइज करते हैं। Filling the blanks with the correct form of the verb in bracket, use the simple future और the future continuous tense. First है this time tomorrow we will be enjoying our self in Pondicherry. ठीक है, कि कल हम इसी टाइम ही इंजॉय कर रहे होंगे वहां पर, तो ये इमेज कर रहा है। सेकंड है I think they will shift the office to a new building, कि वो ऑफिस में करेंगे शिफ्ट। थर्ड है will you attend the poetry reading session today evening. Fourth है don't worry we will find a way out of it. यहाँ पर आपने एक बात नोट करी होगी, जहाँ पर आई एन जी लगा हुआ है सिर्फ वहीं पर ही बी का यूज हुआ है, बाकी जगह पर यूज नहीं करना हमने। आगे है फ्यूचर परफेक्ट। अब जहाँ परफेक्ट आ जाता है वहां पर क्या करते हैं हम, हैव करते हैं। सिर्फ हैव करेंगे, हैज नहीं करना, सिर्फ हैव का ही यूज करना है और उसके साथ विल भी होगा और लग जाएगी हमारी वर्ब की, अ, थर्ड फॉर्म यूज होगी। ठीक है, सिर्फ हैव करना है, हैज नहीं करना है इसके अंदर। ऐसे ही परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में फ्यूचर है तो विल आ जाएगा, परफेक्ट है तो हैव बीन आ जाएगा, कॉन्टिन्यूस है तो आई एन जी आ जाएगा और साथ में लगेगी वर्ब की थर्ड फॉर्म। ये हम कर लेंगे। लेकिन इसके अलावा एक और बात बताई हुई है कि अगर हमें ये यूज़ नहीं करना विल शैल ये वाले, तो हम क्या यूज़ कर सकते हैं, अबाउट टू। इसका भी क्या काम होता है, verb to talk about the immediate future, जो इमीडिएट तुरंत होने वाला है फ्यूचर में, वो भी इसी की ही बात करता है। जैसे ड्यू टू हो गया, ये सारा आपको बताए हुए आप देख लेना।
बी में है filling the blanks with the suitable future tense form of the verb given in the bracket. First में है Sudha will have worked as a dedication for three years next month. ठीक है। सेकंड है let's quickly finish our lunch the programme is about to start. ये इज अबाउट कब, बिल्कुल जब इमीडिएट फ्यूचर बता रहा हो, थोड़ी सी देर के बाद, मतलब कि दस मिनट में स्टार्ट होने वाला है, एक घंटे में स्टार्ट होने वाला है, तब हम कह देते हैं is about to start. Mister Shridhar will have finished his lecture by the time you reach college. ये फोर्थ है uncle Bin will reach Goa by the evening train. I will buy a new car soon, I have applied for a car loan. और लास्ट हो जाएगा mister Raghunandan will address the audience at three P M. बस उसी की बात हो रही हो तब ये एट लगता है कि तीन बजे का कहा है तो तीन बजे ही होगा। सी में है complete the sentences about the future without using the auxiliary will. हमने विल यूज नहीं करना, अब अबाउट टू कर देंगे, ड्यू टू कर देंगे। देखो look at those grey cloud, उन क्लाउड्स को देखो। It seem it is going to rain, की वर्षा होने वाली है या जा रही है, कुछ ऐसा। सेकंड है please come inside the train leaves in another two minutes, छोड़ने वाली है, बस आ जाओ ट्रेन में। You are to hand over this packet to mister Sneha Verma. Fourth है the parcel is due to arrive by tomorrow. Fifth है the dignitaries from the two countries are to meet at four P M on Monday. Means दो कंट्री के जो होते हैं ना, चीफ लगा लो, गणमान्य व्यक्ति लगा लो, वो मिलने वाले हैं चार बजे। लास्ट है the milk is about to overflow, please turn off the stove. ठीक है, अबाउट टू हमने यूज कर दिया, क्यों यूज किया कि बस वो दूध उबलने ही वाला है तो वो इमीडिएट काम होने वाला है, तुरंत काम होने वाला है, उसकी जगह हमने इस अबाउट टू लगा दिया। ठीक है।